जय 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 गिरजा के नंदन, जय जय मात शारदा माय, जय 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 शिव ओघड़दानी। जय बजरंग बली करो सहाय, सुमरन करो श्री नारायण का। मैं चरणों में ध्यान लगाए, सुनो सुनाते मात पिता हम। पावन मई कथा यहीं से आए, मात वैष्णो कैसे आई। त्रिकुट पर्वत बस गई माँ, त्रेता युग में श्री विष्णु जी। अवधपुरी में जन्मे आए, राम नाम से मात पिता सब। सारा जग परिचय हो जाए, सर्व शक्तियां हुई इकट्ठी। अपना निर्णय लिया बनाए, सर्व शक्तियां हुई इकट्ठी। हाँ। उसी समय एक कन्या जन्मी, दिव्य रूप करके प्रगटाए। पूछ रही कन्या शक्तिन से, हाथ जोर और शीश नवाए, क्यों उत्पन्न किया मुझे माता, कारण इसका देओ बता। इस पर जवाब दिया शक्तियों ने, कन्या सुन ले कान लगाए, तुमको सब शक्तिन ने जन्मो। दिव्य रूप तुम्हारा कहलाए, सदा धर्म की रक्षा करना, यह तुम्हारा कर्तव्य कहा है। दक्षिण भारत में जाकर के रत्ना सागर के घर माए, उनके घर में जन्म लो कन्या। श्री विष्णु का अंश कहा, उनके घर में जन्म लो कन्या। उनके घर में जन्म लो कन्या, श्री विष्णु का अंश कहा, रत्ना सागर की बेटी बने। उनके घर में जन्मी आए है, अवतार लिया कन्या ने, जिसका दिव्य रूप कहलाए। विष्णु अंश से इस कन्या का त्रिकुटा दीन्हा नाम धराए, विष्णु के अंश से पैदा हुई है। जिसकी सूरत अजब सुहा, वही वैष्णो माता बन गई। मैया गई जब जगत में छाए, थोड़े समय में इस देवी ने दई प्रशंसा है फैलाए। ऋषि मुनि आकर्षित होते, साधु संत दर्शन को आए, ऋषि मुनि आकर्षित होते। हाँ। तो एक दिन त्रिकुट तप करने को पिता से आज्ञा लई मंगाए, जा पहुंची है सागर तट में, अपनी आसन लई जमाए। राम नाम की भक्ति लग गई, राम ही में मन लिया रमाए, लीन हुई श्री राम नाम में। राम बिना कुछ भी नहीं भाई, करे प्रतीक्षा राम दर्श की। राम मिले कब मुझको आए, कठिन साधना की त्रिकुट ने अपनी समाधि लई लगाए। यह तो है संक्षेप कहानी, अब आगे की कथा सुनाए। जब रावण ने सीता चुरा के गढ़ लंका में गया लिवाए, जब रावण ने सीता चुरा के। हाँ। कीसों से कर मित्र रामा, जब लंका और पहुंचे जाए, खोजत आए राम लक्ष्मण, बानर सेना संग कहा। नजर पड़ी श्री रामचंद्र की, और कन्या ढिग पहुंचे आए, पूछ रहे श्री राम प्रेम से। तब त्रिकुटक नैन खुल जाए, नैन खोल कर जैसे देखो, खड़े सामने राम दिखाए। पूछा फिर श्री राम प्रभु ने, तप का कारण देओ बताए, नाम तुम्हारा क्या है देवी, मात पिता तेरे कौन कहा। इस पर त्रिकुट प्रभु से बोली, अपना परिचय दिया बता। इस पर त्रिकुट प्रभु से बोली। हाँ।
इतनी बातें सुन कन्या की राम अचंभव में पड़ जाए, हंसकर बोले है त्रिकुटा से, देवी सुन लो ध्यान लगाए, मैंने एक पत्नी होने का सुंदरी लिया संकल्प कराए, मेरी शादी हुई सीता से, वह मेरी अर्धांगिनिया, अब इस जन्म में है ये मुश्किल। सत्य कहूँ तुमको समझा, तुम्हारे तप का फल ये देवी, तुमको निश्चय ही मिल जा, एक दिन भेष बदल कर आऊं, मुझको जो पहचान तू जाए, सत्य कहूँ हे देवी त्रिकुटा, तुमको लूंगा मैं अपना, सत्य कहूँ हे देवी त्रिकुटा। सत्य कहूँ हे देवी त्रिकुटा, तुमको लूंगा मैं अपना, यह मन मान गई त्रिकुटा के। बैठी प्रभु का ध्यान लगाए, राम चले गए नजर से ओझल। अब आगे का हाल सुनाए, लंका जीत लौट जब रामा, उसी जगह पर पहुंचे आए, याद आई त्रिकुट भक्तन की, अपना साधु भेष बनाए, जा पहुंचे हैं अवध बिहारी। खड़े सामने प्रभु जी आए, देख के त्रिकुट हैरत खावे, राम को फिर पहचाना ना, प्रकट हुए श्री राम रूप धर। त्रिकुट गई रंज में छाए, प्रकट हुए श्री राम रूप धर। चरण वंदना की है प्रभु की, बड़े भाग फिर दर्शन पाए, आशीर्वाद दियो रघुनंदन। और त्रिकुटा से कही सुनाए, कलयुग में कल की अवतार में, तुम्हें सहचरी ले बनाए, उत्तर भारत में सुन देवी, जो त्रिकुट पर्वत कहलाए, तीन शिखर अति सुंदर वहां पर, महाशक्तियों का वास कहाँ है, मग्न रहो देवी वहां रह कर। गर्भ गुफा पर सिद्ध कहा, लंगुर वीर रहेंगे पहरी, कीरत तुम्हारी सब जग गाय, नाम वैष्णो होए तुम्हारा। प्रभु फिर अंतर ध्यान हो जाए, नाम वैष्णो होए तुम्हारा। तो नाम वैष्णो रहे तुम्हारा, प्रभु फिर अंतर ध्यान हो जाए। अब आगे की सुनो हकीकत, जो हम तुमको रहे सुनाए। कटरा से कुछ दूर में मैया हंसाली एक गांव कहा, सदियों पुरानी बातें कहते, माँ की लीला कही न जाए। हंसाली इस गांव में जन्मे, श्रीधर पंडित नाम कहा, पर संतान नहीं श्रीधर की। दुख बस इसका रहा सताए, कन्याओं का पूजन करते, क्रिया रोज की लई बनाए, कर उपवास सांझ जब होवे, करे फलाहर भोग लगाए, कर उपवास सांझ जब होवे। हाँ। तो सच्ची लगन लगी देवी से, एक दिन माता गई हर साय, देख भक्त की भक्ति मैया, वैष्णो कन्या रूप बनाए, कन्या पूजन की तैयारी। श्रीधर ने फिर लई बनाए, छोटी छोटी कन्या बैठी, जो श्रीधर ने लई बुला, उन कन्याओं में जगदम्बा शामिल हुई भवानी माँ। नियम था श्रीधर बाबा का, सब कन्याओं के चरण धुलाए, फिर परसत है पूरी खीर यहाँ, और श्रद्धा से घर पहुंचाए। अब भोजन जब परसन आए, सुंदर कन्या नजर में आए, अब भोजन जब परसन आए। हाँ। तो अब भोजन जब परसन आए, सुंदर कन्या नजर में आए, चकाचौंध भाई श्रीधर बाबा, इस कन्या को देखा ना, कहते श्रीधर यह कन्या तो मेरे गांव की बेटी ना, दान दक्षिणा लेकर सगली कन्या अपने घर को आए, पर यह कन्या क्यों बैठी है, भला मैं पूछूं इससे जाए। श्रीधर तो कुछ बोल न पाए, कन्या बोल पड़ी मुस्काए, महाशक्ति जगदम्बा माँ का रूप अनोखा अजब सुहाए। कन्या ने श्रीधर से बोली एक काम से पहुंची आए, कन्या ने श्रीधर से बोली माँ। छोटी सी कन्या कहती है बाबा सुन लो ध्यान लगाए, आस पास के गांव में जाकर जन जन दो संदेशा जाए, कल दोपहर भंडारा होगा, भक्त जनों को लो बुलवाए। इतना कहकर गायब हो गई वैष्णो मात भवानी माँ, चिंता में श्रीधर डूबे हैं, मेरी बात समझ नहीं आए, कौन थी यह छोटी सी कन्या, मुझसे कह गई है समझाए। जाग उठी हृदय में शक्ति, कौन करिश्मा देवी दिखाए, परेशान थे फिर भी मन में श्रीधर को नहीं शांति आए, परेशान थे फिर भी मन में, हाँ। परेशान थे फिर भी मन में श्रीधर को नहीं शांति आए, निकल पड़े हैं श्रीधर बाबा जगदम्बा को ध्यान लगाए, आसपास के गांव में जामे सबसे पंडित कहे सुनाए, खुद आना कन्याओं को अपने अपने लाना संग लिवाए, है भंडारा मेरी कुटिया में समय पे सब तुम पहुंचो आए। आगे चल दिए श्रीधर पंडित, दूर गांव को कदम बढ़ाए, उसी समय गुरु गोरख मिल गए, बहुतक झुंड साधु का आए, किया प्रणाम तभी श्रीधर ने गुरु गोरख को शीश नवाए, किया प्रणाम तभी श्रीधर ने। हाँ।
तो किया प्रणाम तभी श्रीधर ने गुरु गोरख को शीश नवाए, आशीर्वाद दिया गोरख ने। फिर बोले मन में मुस्काए, नाम पूछ रहे हैं श्रीधर से। अपना परिचय देओ बताए, इस पर जवाब दिया गोरख को। श्रीधर दीना नाम बताए, हंस साल एक गांव है छोटा, वह मेरा रहवास कहाँ है, विशाल भंडारा घर में। कृपा करो सब पहुँचो आए, इस पर बोले गुरु गोरख जी। ब्राह्मण सुन ले कान लगाए, भैरवनाथ संग है मेरे। चेला तीन सौ साठ कहाँ है, भैरवनाथ संग है मेरे। हाँ। देवराज जो इंद्र कहाँ मैं, वो नहीं भोजन सके कराए। सोच समझ कर बोलो ब्राह्मण, नहीं तो बात बनेगी ना। इस पर जवाब दिया श्रीधर ने। कन्या का दिया हाल सुनाए, सोच के रह गए हैं गोरख जी। मेरे बात समझ ना आए, कौन सी कन्या श्रीधर ऐसी। सबको भोजन दे कराए, लेंगे उसकी जाए परीक्षा। सच क्या झूठ पता लग जाए, गोरख बोले हैं श्रीधर से। ब्राह्मण सुन ले कान लगाए, हमें आमे कल ठीक समय पर। तुम तैयारी ले बनाए, हमें आमे कल ठीक समय पर। हाँ। तो हमें आमे कल ठीक समय पर तुम तैयारी ले बनाए, दिया निमंत्रण श्रीधर बाबा। अपनी कुटिया लौटाया, रात कटी मुश्किल से बेरन। होत सवेरा चिंता छाए, इतने बड़े भंडारे का में।
कैसे लूं सामान जुटाए, हाय गरीबी बेसही छाई। मुख से बोल निकलता ना, बैठे चिंता में पंडित जी। अब कुछ युक्ति समझ न आए, दिव्य रूप धर कन्या बनकर वैष्णो देवी गई प्रगटाए। बोली कन्या है श्रीधर से, बाबा काए रहे घबराए। बोली कन्या है श्रीधर से। तो बोली कन्या है श्रीधर से, बाबा काए रहे घबराए। इतना कह के गायब हो गई वैष्णो मात भवानी माँ। इधर दोपहर होने चली अब, न्योता बारे पहुंचे आए। धीरे धीरे श्रीधर के घर भीड़ इकट्ठी हो गई आए। गुरु गोरख भी आने पधारे। हाँ चेला तीन सौ साठ कहाँ, छोटी सी कुटिया श्रीधर की। इतनी कैसे भीड़ समाए, सोच रहे थे जितने आए। इतना भोजन कहाँ से आए, जिस पर कृपा हो माता की। उसको आँच कहाँ से आए, जिस पर कृपा हो माता की। माँ उठकर आए श्रीधर पंडित और जोगिन से कही सुनाए। हाथ जोड़ कर बोले चलिए गुरुवर विलंब करो अब ना। आगे श्रीधर पीछे गोरख, चेला घुसे कुटी में जाए। कहते गोरख छोटी कुटिया, जगह पूजने को है ना। वहां कृपा देवी की हो गई। सब कुटिया में गए समाए, आसन मारे बैठ गए गोरख। श्रीधर चेला दिए बैठार, शुरू हुआ है फिर भंडार। कन्या भोजन परसन आए, भैरव जोगन है संग बैठा। मदरा मांस वो रहा मंगाए, भैरव जोगन है संग बैठा।
इस पर जवाब दिया कन्या ने, जोगी सुन ले कान लगाए, यह प्रसाद है भंडारे को, जो सब खामे वो तू खाए, मदरा मांस मिले ना तुझको। इस पर भैरव गया गुस्सियाए, वैष्णो माता के भंडारे को उसने दीना ठुकराए, हट कर लीनी है भैरव ने। बहुत ही जोर गया गुस्सियाए, उसे तो लीनी रही परीक्षा, पर वो भेद समझ ना पाए, उठकर भैरव हाथ पकड़ने, आगे दीना कदम बढ़ाए, पीछा कर कन्या का दौड़ा, कन्या को वह पकड़ न पाए, पीछा कर कन्या का दौड़ा। तो बढ़ गई देवी फिर आगे को, जिसका रूप गया है लुभाए, आगे देवी पीछे भैरव, बैरी पीछा छोड़े ना, पवन रूप वह दिव्य थी कन्या, अपनी कला रही बतलाए, दर्शनी दरवाजा से होकर बाण गंगा को पहुंची जाए, चरण पादुका आदि कुमारी होकर गुफा में घुस गई आए, बड़ी भयानक गुफा वहां थी, गर्भ जून वह गुफा कहा, लंगुर वीर का पहरा माने, गुफा द्वार पर दिया लगा, नौ महीने तक गर्भ गुफा में जगदम्बा ने लिए बिताए, नौ महीने तक गर्भ गुफा में। नौ महीने तक गर्भ गुफा में जगदम्बा ने लिए बिताए, खोजत यहाँ वहां को भैरव, कन्या उसको मिलती ना, उसी गुफा में एक साधु था, अटल तपस्वी जो कहलाए, मात वैष्णो ने दर्शन दे, उसका जीवन धन्य बना। एक दिन भैरव से साधु की मुलाकात ऐसा ही हो जाए, फिर समझाया है भैरव को, वह कन्या साधारण ना, आदि शक्ति जगदम्बा माँ है। क्यों तो पीछा छोड़े ना, उनका लांगुर पहरी बैठा। गुफा के भीतर जाना पाए, उनका लांगुर पहरी बैठा। उनका लांगुर पहरी बैठा, गुफा के भीतर जाना पाए। कठिन लड़ाई की लांगुर ने भैरव घुसन गुफा में पाए। देख किलकारी हंसी भवानी, विकट रूप माँ का दिखलाए। काट लई भैरव की गर्दन, माँ ने चंडी रूप बनाए। मारत काल भैरव के मुंह से माँ का शब्द निकल ही जाए। कहता तड़फत तड़फत माँ से, तुमको मैंने जाना ना, भूल क्षमा कर दो मेरी माता। और मैं कुछ भी मांगू ना, माँ का हृदय दया का सागर। आखिर दया गई है आए, माँ का हृदय दया का सागर। हाँ। तो प्रकट भई माँ वैष्णो देवी और भैरव से कही सुना, तूने मुझको माँ कह करके मरत काले अब मुक्ति पाए। कहती माता फिर भैरव से, तेरे दर्शन जो ना पाए, मनोकामना रहे अधूरी। सत्य कहूँ यह झूठ है नाय, मेरे दर्शन कर नर नारी। लौट के तेरे दरस को जाए, मेरी पूजन के फिर पीछे तेरी भी पूजा की जाए। हो उद्धार इसी में तेरा। इतना कह गायब भई माँ, दूध बाद भंडारा के जब कन्या अंतर ध्यान हो जाए। दूध बाद भंडारा के जब। हाँ। दूध बाद भंडारा के जब कन्या अंतर ध्यान हो जाए। श्रीधर पंडित सो में पड़ गए, भारी दुख में गए हैं छाए, खाना पीना छोड़ दिया सब। रात दिना कुछ नहीं सुहाए, अर्थ रात्रि मात वैष्णो। श्रीधर को फिर सपने दिखाए, साक्षात जगदम्बे माने। अपना रूप दिया दर्शाए, करी वंदना श्री चरणन की। मैया मंद मंद मुस्काए, अपने परम भक्त को ले गई। मात वैष्णो संग लिवाए, सपने में ही धाम मात ने। श्रीधर को है दिए दिखाए, सपने में ही धाम मात ने। गदगद हो गई व्याकुल अखियां, जगदम्बे के दर्शन पाए। माता ने श्रीधर बाबा को अटल बचन है दिया सुनाए, तेरे चार पुत्र भी होंगे, इसमें झूठ जरा भी ना, करे पीढ़ियों पीढ़ी पूजा। यह तुम्हारा अधिकार कहा है, सुख और शांति रहेगी घर में, चिंता किसी बात की ना। इतना कहकर गायब हो गई मात वैष्णो जग की माँ। त्रिकुट पर्वत पर मैया की ऊंचे धर्म ध्वजा लहराए, किया प्रचार तभी श्रीधर ने। भक्त रहे दर्शन को आए, किया प्रचार तभी श्रीधर ने। हाँ।